डियर स्टूडेंट्स, आज फिर से आपसे एक आंतरिक संवाद। दरअसल घटनाक्रम कुछ इस तरह से घटा है कि उसने मुझे मजबूर किया कि आपके साथ एक बार फिर से सीधा संवाद स्थापित किया जाए। काफ़ी लोग आप में से कमेंट्स करते हैं, भेजते हैं, बताते हैं कि वो किस तरह से पढ़ रहे हैं। साथ ही हमारे सराउंडिंग्स में भी काफ़ी लोग ऐसे हैं, काफ़ी छात्र जो BPSC को दे रहे हैं और इसे निकालना चाहते हैं। लेकिन इनके कमेंट्स से हमें ये पता चल रहा है कि इनमें से एक बड़ी संख्या ऐसी है जो इन टॉपिक्स को नहीं कर रहे हैं। वे कहते हैं कि दिन भर निकल जाता है और उसमें तीन चार पाँच टॉपिक्स हार्डली कंप्लीट हो पाते हैं। आप ही बताएँ कि ये टॉपिक्स क्या इतने बड़े हैं कि चार से पाँच घंटे के अंदर इन्हें समाप्त नहीं किया जा सकता है। आपको हमने जिन गाइड्स गाइड बुक्स के बारे में सजेशन दिया है, उन बुक्स में आप उनके पेजेस देखें। ये टॉपिक्स एक्चुअली बड़े हैं, इनमें से कुछ काफ़ी बड़े हैं, लेकिन जिन गाइड बुक्स को हमने आपको सजेस्ट किया है आप उसे उलट कर देखें। जब आप नहीं देखते हैं, करते ही नहीं हैं, तब यह आपके लिए भारी हो जाता है। लेकिन आप इन गाइड बुक्स में इन्हीं टॉपिक्स को उलट कर देखें जिनके पेजेस दिए जा रहे हैं, उनके नंबर्स भी आपको बताए जा रहे हैं। आपको खोजना नहीं है, डायरेक्ट उस पेज नंबर पे जाना है और पढ़ लेना है। आप खुद से देखें कि इन गाइड बुक्स में ये टॉपिक्स एक्चुअली कितने बड़े हैं। हार्डली एक पेज, दो पेज या फिर बहुत तो तीन पेज, जबकि ये गाइड बुक्स इतने बड़े भी नहीं हैं। कुछ तो पीएच वैल्यू हाफ पेज में समाप्त, मध्य एशिया से भारत का संपर्क दो पेज में समाप्त, मौर्य काल आपको हमने दिया इन इन बुक्स में जो हमने आपको सजेस्ट किया है चार पेजेस में समाप्त, सिंधु सभ्यता चार पेजेस में समाप्त। अब आप बताएँ कि इतने बड़े टॉपिक्स इनमें समराइज्ड फॉर्म में दिए हुए हैं और आपको सिर्फ इन्हें एक बार देखना है, थोड़ा सा समझने का प्रयास करना है। हमने इसलिए आपको गाइड बुक सजेस्ट किया कि आप एक ही टॉपिक को जो मात्र दो पेज, तीन पेज, एक पेज में दिए हुए हैं, कई बार आप पढ़ लें। इसका बड़ा बेनिफिट है। आप एक बार बहुत लंबे टॉपिक्स को बहुत लंबे से बुक्स में जिसमें बहुत डिटेल्स दिया हुआ आप पढ़ें, बजाय इसके कि आप इसे किसी समराइज्ड बुक में जिसमें अच्छा कंटेंट बहुत कंसाइज वे में है, आप उसे कई बार पढ़ लें, ये ज़्यादा बेटर है। और इसीलिए हमने आपको टेक्स्ट बुक के बजाय गाइड बुक सजेस्ट किया।
लुसेंट, क्रॉन और अब यूनिक। लोग सुनेंगे तो शायद हंसेंगे कि ये कौन व्यक्ति है जो लुसेंट और क्रॉन को बता रहा है कि BPSC से निकल जाएगा। लेकिन हमने आपको दो कारणों से ये गाइड बुक पढ़ने के लिए कहा। एक कारण ये है, बहुत बड़ा कारण, कि आप में से बहुत बड़ी संख्या है 80 परसेंट प्लस हमारा मानना है कि आप जितने भी लोग हैं उसमें 80 परसेंट से भी अधिक छात्र छात्राएं ऐसे हैं जिनके पास कोई गाइडेंस नहीं है, कोई बताने वाला नहीं है। हम आपको बता सकते थे कि आप भी झान श्रीमाली पढ़ लें, रोमिला थापर पढ़ लें, रामशरण शर्मा पढ़ लें, हरिश्चंद्र वर्मा पढ़ लें, एनबीटी पढ़ लें, एनसीईआरटी पढ़ लें, गजेटियर पढ़ लें, लेकिन आपको हमने ये नहीं बताया। क्यों? क्योंकि पहली बात तो ये कि ये साधन आपके पास नहीं है, और अगर आप इन्हें एक्यूमुलेट भी कर लेते हैं तो आप इसे समझ नहीं पाएंगे। रामशरण शर्मा की बुक को समझना कोई खेल नहीं है, थ्री ऑथर्स डी डी बसु को समझना आसान नहीं है, लेकिन हमने ये जानते हुए कि आप इन्हें नहीं समझ पाएंगे, आपको कोई गाइडेंस नहीं है, आपको हमने गाइड बुक बताया। गाइड बुक इसलिए कि गाइड बुक में बहुत कॉम्पैक्ट फॉर्म में जो मेन टॉपिक्स की जो मेन जो थीम है, उसका मर्म है, उसे निचोड़ कर रख दिया जाता है, अगर कोई अच्छा गाइड बुक है तभी। और इसीलिए हमने आपको गाइड बुक सजेस्ट किया। इतने बड़े exam के लिए bihar public service commission कोई छोटा मोटा exam नहीं है, आप गजेटेड ऑफिसर बनने जा रहे हैं, नेचुरली इसके लिए पढ़ना भी आपको उसी स्तर पे पड़ेगा। लेकिन हमारा ये देखिए, जो लोग जो हमारे अपोनेंट होंगे, विरोधी होंगे, वो हंसते होंगे कि ये आदमी बता रहा है कि आप लुसेंट और क्रॉन पढ़िए, जो railway और SSC, स्टेट SSC के लायक बुक्स हैं। लेकिन हम आपको बता देते हैं कि ये बुक्स इतने भी हल्के नहीं हैं। लुसेंट में या क्रॉन में इतना कुछ दिया हुआ है कि अगर आप इतना भी पढ़ लें तो काफ़ी कुछ इससे हो सकता है। दूसरी बात, हमने इसे इसलिए सजेस्ट किया कि आपके पीछे एक प्रोप के रूप में हम खड़े हैं। हमें पता है कि जिन बुक्स को आप नहीं पढ़ सकते हैं उसे हमने पढ़ा है। इन सारे बुक्स का जिसका नाम हमने आपको बताया, हमने बहुत टाइम दिया है इन पर। तो अगर इनमें, इन गाइड बुक्स में वो कंटेंट नहीं है तो हमें यह लगता है कि हम आपके पीछे हैं, या तो आपको सजेस्ट कर देते हैं, या क्वेश्चंस के सेट में हम इस तरह के कंटेंट डाल देते हैं, या फिर दूसरे स्रोतों से। तो आपको हमने ये भारी भरकम टेक्स्ट बुक नहीं बताया। कारण ये कि एक तो आप इन्हें ख़रीद नहीं सकते हैं। अब किसी चंपारण के बिलवा गांव में कोई छात्र बेचारा एक डीम लाइट में पढ़ रहा है, वो कहाँ से थ्री ऑथर्स और रामचरण शर्मा लाएगा।
वो कहाँ से एनबीटी की किताबें खरीदेगा? तो एक तो ये बात। दूसरी बात, अगर वो इन इन सोर्सेज को ले भी आता है, उपलब्ध भी करा लेता है, तो उसे एक गाइडेंस चाहिए, सपोर्ट चाहिए, तभी वो समझ पाएगा। एक अच्छी बुक के लिए एक अच्छा सपोर्ट ज़रूरी है। आप पढ़ने बैठेंगे एनसीईआरटी, ऐसा नहीं है कि आप पढ़ने बैठेंगे और एकदम से समझ में आ जाएगा। आप साइंस के, ज्योग्राफी के काफ़ी सारे जो टॉपिक्स हैं उसमें आपको थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए जब आप पढ़ने बैठेंगे तो। बिना सपोर्ट के कई बार तो इंटरेस्ट ही नहीं जगेगा आपको। आप एनसीईआरटी पढ़ने बैठे, आपको इंटरेस्ट ही नहीं जगेगा, टेस्टलेस आपको लगेगा। लेकिन उसके अंदर जो खजाना है उसे पढ़ने वाले समझते हैं। ये एक बार में नहीं होता, इसे कई कई बार जब पढ़ते हैं तब ये खजाना मिलता है। तो दरअसल इसका आपको इन गाइड बुक्स जो लूसेंट और यूनिक और क्राउन जैसा गाइड बुक है, इसको बताकर हमने थोड़ा सा रिस्क भी लिया, मेरी बदनामी भी हो सकती है, लेकिन भरोसा है आप पर। आप में से काफ़ी लोग ऐसे हैं डेफिनेटली जिनके जज्बे, जिनका इंस्टिंक्ट भी दिखता है, और यही लोग हमें बचाएंगे। आप में से ऐसे लोग, ऐसे छात्र शायद हमें बचा लेंगे उस बदनामी से जो हमारे विरोधी देखकर हंसते होंगे या समय का इंतज़ार कर रहे हैं कि वक्त आएगा तो ये व्यक्ति देखेगा। लेकिन हमने ये रिस्क लिया, एक तो ये कि हम आपको पर पूरा टाइम दे रहे हैं, दूसरी बात आप में से काफ़ी लोग हैं बहुत मेहनती हैं, काफ़ी लोग ऐसे हैं बहुत जग गए हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं और डेफिनेटली इसका बड़ा बेनिफिट मिलेगा उन्हें। तो आप में से वो लोग जो मेहनत बहुत कर रहे हैं वो तो हमें बचा लेंगे, लेकिन आप में से वो लोग जो ये कहते हैं कि हम टॉपिक्स नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर प्लीज़ आप कुछ कीजिए, इसलिए कि आपके करने से ही दरअसल वास्तविक रूप में हमारी जान बचेगी। और जो कहते हैं कि हम टॉपिक्स नहीं कर पा रहे हैं, आप करेंगे तब जाकर हमारे लिए थोड़ा रिलीफ होगा। और आप घबराएं नहीं, हम हमारे पास टाइम की कमी हो जाती है, वरना ये सारे टॉपिक्स आपको हम बोर्ड पे पढ़ा देते। GS के सारे टॉपिक्स, कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं छोड़ता जो हम आपको पढ़ा नहीं सकते। लेकिन होता यह है कि समय की कमी और अब टाइम कम बचा हुआ है। आपका टेस्ट सीरीज कराना है, current afeyars का देखिए अभी काफ़ी बचा हुआ है, सारा बचा हुआ है, बल्कि हमारी ओर से आप अपने स्तर पे कर रहे हैं, लेकिन हमारी ओर से current afeyars अभी सब बचा हुआ है। लेकिन जब हम मैदान में आएंगे, एट द अर्लीस्ट हम आ रहे हैं, तो इस सेक्शन से भी आपको काफ़ी कुछ मिलेगा। तो दरअसल आज के इस संवाद का उद्देश्य ये है हमारे के आप इन टॉपिक्स को गंभीरता से लें और हम आपको आश्वासन देना चाहेंगे कि ये इतने बड़े टॉपिक्स भी नहीं हैं कि आप इन्हें पढ़ नहीं सकते। आप लूसेंट और क्रॉन तो दोनों एक साथ डेफिनेटली रखें, क्योंकि एक में कुछ कमी है, दूसरे में कुछ कमी है। एक में कुछ बहुत अच्छा है, दूसरे में कुछ बहुत अच्छा है। दोनों मिल के ही दरअसल एक बड़ा लाभ देगा, आपको कॉन्फिडेंस देगा। दोनों बड़े अच्छे बुक हैं, ऐसा नहीं है हम किसी को कम आंकना ये सही बात नहीं है। ये दोनों कोई बहुत मामूली किताबें नहीं हैं exam में। मुझे उम्मीद है कि इनके जो है कंटेंट वो दिखेंगे। साथ ही हमने एक सप्लीमेंट्री यूनिक गाइड आपको ऐड किया है जो थोड़ा सा एलेबरेटेड है, हालांकि सभी लोग इसे नहीं ले पाते हैं, ले पाएंगे। तो अगर नहीं ले पाएंगे तो आप दोनों लूसेंट और क्रॉन्ट साथ में रखें और हमें फॉलो करें। साथ में ये ध्यान रखें कि आप मेहनत पूरी करेंगे तभी इसका पूरा सिला मिलेगा आपको। काफ़ी कुछ इसमें याद भी करना है। अब देखिए जल संधियां हैं, तो जल संधियां आपने पढ़ा आप भूल गए, ज्वालामुखी आपने पढ़ा भूल गए, ऐसे काम नहीं चलेगा। आपको कंटेंट को करने के साथ साथ, पढ़ने के साथ साथ इन्हें मेमोराइज भी करना है, रिवाइज भी करना है। हाँ, हमने इसके लिए पूरा आखिरी महीना रख दिया है रिवीजन के लिए, इसलिए आप इन 10 टॉपिक्स को कर लें एक बार गो थ्रू। जस्ट इससे कहते हैं ना कि वह एक ग्लांस एक आप ले लें, समझ कर आप पढ़ें। और अगर बहुत अच्छे से इसे आप करना चाहते हैं तो 2-3 बार पढ़ें। मात्र 2 पेज 3 पेजेस के ये टॉपिक्स आपको इन गाइड बुक्स में दिए हुए हैं, लेकिन काफ़ी कुछ है इसमें, इसे आप 2-3 बार पढ़ें। इसलिए हमने गाइड बुक आपको दिया है कि आप इसमें पेजेस कम हैं, जो टॉपिक्स हैं उनके पेजेस बहुत कम हैं, कुछ तो हाफ पेज में है, सो सिंपल। लेकिन उसका जैसे, आ, ये चक्रवात का, साइक्लोन का टॉपिक, पठार पर्वत का टॉपिक आप देखें, इसमें हाइड्रोस्फीयर ज्योग्राफी का कितना शॉर्ट में दिया है, इसमें काफ़ी कुछ है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस टॉपिक से जो क्वेश्चंस आएंगे वो इससे मिलें, मैच करेंगे, मिलेंगे, ऐसी मेरी आशा है। हाँ, bpsc का पैटर्न है कुछ बिल्कुल ही अलग तरह के क्वेश्चंस वो देता है, वहाँ पे देखेंगे हम लोग ऐसे प्रश्न को कैसे करेंगे। धीरे धीरे आपके साथ चल रहा ये जो कारवां है ये निकल पड़ा है, ये दूर तक जाएगा। तो हम लोग सब मिलकर इस बात के लिए शपथ लें कि कम से कम इन 10 टॉपिक्स को एनी how करेंगे, इमरजेंसीज को छोड़कर। किसी के घर में तबीयत ख़राब हो गई या किसी दिन आपकी ड्यूटी बहुत हार्ड हो गई या आप ही थोड़े बीमार पड़ गए, तो ऐसे इमरजेंसीज को छोड़कर बाकी दिनों में आपको ये सोचना है कि इन टॉपिक्स को आपको एनी how करना है। आप ये ना कहें कि हमने ये टॉपिक नहीं किया। किसी दिन एक दिन हो सकता है कि कोई मामला आ जाए या कोई बड़ी बात हो जाए कि आप उसे ना कर पाए, टाइम बिल्कुल ही ना मिले, लेकिन आप कोई अच्छी फिल्म आ गई, देखने चले गए और उस दिन पूरा दिन निकल गया। फिल्म तो तीन घंटे का आपने देखा और फिर यारी दोस्ती में बहुत सारा टाइम निकल गया आपका। तो ये ना हो घर में इतना इन्वॉल्व हो गए, मेहमान आ गए और फिर उनके साथ इतनी गपें होने लगी कि टाइम का पता ही नहीं चला। तो ये नहीं होना चाहिए। आपको ये समझना है कि आपको दिन भर के लिए दस बड़ी जिम्मेदारियां दी जा रही हैं, जो दस टॉपिक्स के रूप में, तो आप इन्हें यथासंभव कंप्लीट करने का प्रयास करें। इसे आप जब करना चाहेंगे तो यह हो जाएगा, लेकिन अगर आप ये सोचेंगे कि दिक्कतें आ गई हैं तो फिर ये टॉपिक्स भी दिक्कतें खड़ी करेगा। तो इसलिए हमारा आज का ये संवाद दरअसल उद्देश्य पूरी तरह यह है कि आप लोग जो मेहनत कर रहे हैं, इन टॉपिक्स को कंप्लीट कर रहे हैं, वो हमें शायद बचा लेंगे। लेकिन वैसे छात्र जो ये कह रहे हैं कि हम नहीं कर पा रहे हैं, अब उनके ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिम्मेदारी है कि प्लीज़ आप हमें बचा लीजिए। और अंततः इसका परिणाम ये होगा कि इसका लाभ आपको ही मिलेगा। मल्टीफोल्ड रिजल्ट में जब नाम आएगा, रोल नंबर्स आपके दिखेंगे, तो उसका जो आनंद है वो आपको किसी फिल्म को देखने से या कहीं गप्पे मारने से नहीं मिलेगा। तो बस आज यहीं तक रखते हैं इस संवाद को, इस सोच और समझ के साथ कि हम लोग 10 टॉपिक्स को एनी how करेंगे। कल आपका 10 टॉपिक्स होपफुली मॉर्निंग तक आ जाएगा। आज uh, हम हमारा कुछ नहीं हो पाया है। कल हम लोग टॉपिक्स, कल से फिर एक दिन का आपको रिलीफ मिला, लीजर पीरियड मिला, आपने जो भी किया रिवाइज किया होगा तो बहुत अच्छी बात, लेकिन नेक्स्ट कल से आपके टॉपिक्स फिर से आ रहे हैं, सर पे सवार हो जाएंगे ये। इसे आपको करना है। अपना ध्यान रखें, हेल्थ को मेंटेन रखें, कूल रहें, कॉन्फिडेंस बनाकर रखें। ये exam कैसे नहीं निकलेगा, इतनी बड़ी सीटों में अगर रिजल्ट नहीं आएगा तो फिर कब आएगा? जी ठीक है, टेक केयर।